Hello everyone and welcome to our channel PhysioSaurus. आज जो आपका टॉपिक है वो है आपका Axis and plane के बारे में। Axis और plane है तो बहुत छोटा सा स्मॉल टॉपिक है, बहुत छोटा सा टॉपिक है, लेकिन इसको समझने में बहुत सारे कन्फ्यूजन आते हैं। इवन मुझे भी जब मैं शुरुआत किया था इसको पढ़ना तो बहुत सारे कन्फ्यूजन आ रहे थे, ठीक है। लेकिन धीरे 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 सारे कन्फ्यूजन्स क्लियर हुए, तो इसलिए मैंने सोचा कि ये वीडियो आपका अपलोड करता हूँ यहाँ पे। और दूसरी चीज़, ये Axis और plane इसलिए भी ज़रूरी है क्योंकि जब आप Biomechanics पढ़ेंगे तो Biomechanics में ये चीज़ें बहुत हेल्पफुल होती हैं, क्योंकि आपके बॉडी में जितने भी मूवमेंट्स हैं, फ्लेक्शन हो गया, एक्सटेंशन हो गया, एबडक्शन, एडक्शन, जितने भी मूवमेंट हैं सारे आपके किस Axis और किस plane में हो रहे हैं ये याद रखना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। इसके अलावा भी कई सारे टर्म्स हैं, अब जैसे कि क्लोज पैक पोजीशन है, लूज पैक पोजीशन है, कनकेव कन्वेक्स रूल क्या है, इस पे भी आने वाले टाइम में बहुत सारे वीडियोज़ मैं अपलोड करने की कोशिश करूँगा और इस साथ ही साथ मैं Biomechanics का भी लेक्चर अपलोड करने की कोशिश करूँगा। सो, अभी फ़िलहाल हम लोग शुरू करते हैं Axis और plane के बारे में जानते हैं कि Axis क्या होता है, plane क्या होता है। तो शुरुआत कर रहे हैं हम लोग Axis से, ठीक है। अब देखिए Axis क्या है, तो Axis एक इमेजिनरी लाइन है, ठीक है, एक इमेजिनरी लाइन है जो कि आपके plane के परपेंडिकुलर होता है। तो अभी हम लोग समझते हैं कि Axis क्या होता है और plane क्या होता है। तो Axis और plane समझने के लिए मैंने यहाँ पे एक रूबिक्स क्यूब ले रखा है और एक पेन को ले रखा है। रूबिक्स क्यूब से हम लोग समझेंगे कि plane क्या होता है और ये पेन से हम लोग समझेंगे कि Axis क्या होता है, ठीक है। तो देखिए plane क्या है ना कि plane एक तरह का सरफेस है जो कि आपके किसी भी बॉडी को दो इक्वल हाफ में डिवाइड करता है। जैसे कि अगर हम लोग रूबिक्स क्यूब की बात करें तो इसमें कितने सारे सरफेस हैं, इनमें छह सरफेस हैं, ठीक है। अब अगर इस रूबिक क्यूब को हम लोग को इक्वल हाफ में डिवाइड करना हो तो तीन तरीके से डिवाइड कर सकते हैं, ठीक है। एक या तो हम लोग एंटीरियर पोस्टीरियर डिवाइड करें, मतलब कि ये पोस्टीरियर ये एंटीरियर, उसके लिए हमको कुछ इस तरह से काटना होगा रूबिक क्यूब को। तो ये जो सरफेस हुआ, ये एक सरफेस जो हुआ, ठीक है, ये एक सरफेस जो कहलाएगा plane कहलाएगा, क्योंकि ये plane आपका दो इक्वल हाफ में डिवाइड कर रहा है। इसी तरह से अगर हम लोग को राइट और लेफ्ट में अगर कट करना होगा तो राइट और लेफ्ट में कट करने के लिए हमको कुछ इस तरह से रूबिक्स क्यूब को बीच से डिवाइड करना होगा, तो फिर से वापस से जो plane जो आपके रूबिक्स क्यूब को लेफ्ट एंड राइट में डिवाइड कर रहा है, ठीक है। तो इन शॉर्ट एक ऐसा सरफेस जो कि किसी भी बॉडी को दो इक्वल हाफ में डिवाइड कर रहा हो उसको हम लोग क्या कह देंगे, उसको plane कह देंगे। और अगर मैं Axis की बात करूं तो Axis कहने का ये मतलब हुआ कि Axis वो लाइन है जो कि आपके plane से 90 डिग्री के एंगल पे गुजर रहा है। जैसे कि सपोज that ये एक plane है मान लेते हैं, ठीक है, इधर पीछे का भूल जाइए, बस ये एक plane है मान लेते हैं, ठीक है। ये plane से अगर एक एक ऐसा लाइन गुजर रहा है जो कि इससे 90 डिग्री पे हो और इसके सेंटर से गुजर रहा है, तो इसको हम लोग क्या कहेंगे, एक Axis कहेंगे, ठीक है। अब Axis को भी आप अपने बॉडी में तीन तरीके से ड्रॉ कर सकते हैं और plane को भी आप हमारे अपने बॉडी में तीन तरीके से ड्रॉ कर सकते हैं। उस चीज़ को अब हम लोग समझते हैं, ठीक है। तो Axis का डेफिनेशन क्या हुआ, तो axis is an imaginary plane which passes through the Sorry, axis is an imaginary line which passes through the plane at 90 degree angle, ठीक है। चलिए अब Axis का तीन टाइप होता है, कौन कौन सा, कौन कौन सा Axis होते हैं आपके बॉडी में, ठीक है। अब देखिए आप अपने बॉडी में तीन तरह का लाइन आप ड्रॉ कर सकते हैं, ठीक है। एक तो आप लेफ्ट टू राइट ड्रॉ कर लीजिए, ठीक है, एक आप अपवर्ड टू डाउनवर्ड ड्रॉ कर लीजिए, ठीक है, और एक आप फ्रंट टू बैक डाउनवर्ड कर सॉरी ड्रॉ कर लीजिए, ठीक है। तो अगर मैं बात करूं ये तीनों लाइंस के बारे में, तो इन्हीं तीनों लाइंस के बेसिस पे Axis का तीन टाइप होता है। कौन कौन सा? एक होता है आपका सजाइटल, ठीक है, दूसरा होता है आपका फ्रंटल। अब फ्रंटल का ही दूसरा नाम है, दूसरा नाम क्या है? तो फ्रंटल का दूसरा नाम होता है आपका कोरोनल, या इसी को हम लोग ट्रांसवर्स Axis भी कहते हैं, ठीक है, ट्रांसवर्स Axis. चलिए, और तीसरा जो होता है वो होता है आपका वर्टिकल Axis. चलिए अब अगर मैं बात करूं कि कौन सा Axis को किस तरह से ड्रॉ किया जा रहा है, तो अभी हम लोग बात कर रहे हैं कि फ्रंटल या कोरोनल या फिर ट्रांसवर्स Axis आपके बॉडी में किस तरह से आप उसको ड्रॉ किया जाता है, ठीक है। तो ये Axis आपके बॉडी में रन होता है फ्रॉम लेफ्ट टू राइट और फ्रॉम राइट टू लेफ्ट। तो अगर मैं फ्रंटल Axis की बात करूं तो किस तरह से ड्रॉ होगा, फ्रॉम राइट टू लेफ्ट या फिर लेफ्ट टू राइट, ठीक है। अगर मैं इसी तरह से सजाइटल Axis के बारे में बात करूं तो ये फ्रॉम पोस्टीरियर टू एंटीरियर, या आप उसका ऑपोजिट एंटीरियर टू पोस्टीरियर भी ले सकते हैं। और अगर मैं बात करूं वर्टिकल Axis की तो ये होता है आपका फ्रॉम टॉप टू बॉटम या फिर बॉटम टू टॉप, या इसी को आप सुपीरियर टू इंफीरियर या फिर इंफीरियर टू सुपीरियर भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये तो हुआ Axis का तीनों टाइप, ठीक है। अब अगर मैं बात करूं plane के बारे में, तो plane के बारे में मैंने आपको कहा है कि plane क्या है, एक सरफेस है जो कि आपके बॉडी को दो इक्वल हाफ में डिवाइड करता है। दो इक्वल हाफ कहने का मतलब दो इक्वल लेफ्ट एंड राइट हो सकता है, दो इक्वल आपका अप एंड डाउन हो सकता है, मतलब कि upper part and lower part हो सकता है, या फिर आपका क्या हो सकता है कि फ्रंट और बैक यानी एंटीरियर और पोस्टीरियर दो इक्वल पार्ट में आपका डिवाइड कर सकता है, ठीक है। तो इसी बेसिस पे plane का भी तीन टाइप होता है। कौन कौन सा plane होता है आपके बॉडी में? एक होता है आपका सजाइटल plane, ठीक है, सजाइटल plane. दूसरा होता है आपका फ्रंटल plane, ठीक है, और फ्रंटल plane को ही हम लोग कह देते हैं, इसका दूसरा नाम है आपका कोरोनल plane. फ्रंटल को हम लोग क्या कह देते हैं, कोरोनल plane कह देते हैं, ठीक है। और इसके अलावा जो तीसरा टाइप होता है वो होता है आपका ट्रांसवर्स plane, ठीक है, ट्रांसवर्स plane. अब अगर मैं बात करूं कि कौन सा plane आपके बॉडी में किस तरह से प्रेजेंट होता है, कहां पे प्रेजेंट होता है, ठीक है, तो ये सभी हैं इमेजिनरी चीज़ें, आपके बॉडी में प्रेजेंट होता नहीं है, ठीक है। तो इमेजिनरी हैं, तो आप लोग समझने की कोशिश कीजिए। अब जैसे कि मैं अगर बात करूं फ्रंटल plane के बारे में, तो यह आपके बॉडी को फ्रंट एंड बैक इन दो इक्वल हाफ में डिवाइड करता है, यानी कि एंटीरियर एंड पोस्टीरियर, ठीक है। तो फ्रंटल plane की अगर मैं अगर बात करूं तो एंटीरियर एंड पोस्टीरियर, यहाँ मैं शॉर्ट फॉर्म में लिख रहा हूँ पी टू ए मतलब posterior to anterior, R to L मतलब राइट टू लेफ्ट, और यहाँ तो टॉप टू बॉटम लिखा हुआ है ही। इसी तरह से फ्रंटल या कोरोनल plane आपके बॉडी में किस तरह से डिवाइड करेगा, एंटीरियर एंड पोस्टीरियर, दो इक्वल हाफ में डिवाइड करेगा, ठीक है। अगर मैं सजाइटल plane के बारे में बात करूं तो सजाइटल plane आपके बॉडी को दो इक्वल हाफ में डिवाइड करता है, किस तरह से, राइट एंड लेफ्ट, ठीक है। और अगर मैं ट्रांसवर्स plane के बारे में बात करूं तो ये आपका डिवाइड करता है अपर एंड लोअर, ठीक है। तो ये हुआ आपके बॉडी का तीन Axis और तीन plane. I hope कि सबको समझ में आ गया होगा अभी तक, ठीक है। अब मैं आगे बढ़ रहा हूं, इन दोनों में रिलेशन क्या है, ठीक है। तो axis is always perpendicular to plane, मतलब कि Axis जो लाइन गुजरेगी आपके plane से वो हमेशा 90 डिग्री का एंगल बनाएगी। अगर वो 90 डिग्री का एंगल नहीं बना रही है तो वो Axis नहीं है, ठीक है। चलिए अगर मैं बात करूं एग्जाम्पल से, अगर मैं समझने की बात करूं, ठीक है, तो ये मान लीजिए एक अपर सरफेस है, यहाँ से एक Axis बीचों बीच जा रही है, ठीक है। It is passing through the center of the plane first of all, and the second thing is it is making 90 degree angle with the plane, ठीक है। Axis always makes an angle of 90 degree with the plane, ठीक है। चलिए ये तो हुआ दोनों के बीच में रिलेशन। अब अगर मैं बात करूं कि कौन सा Axis और कौन सा plane में 90 डिग्री का एंगल बनता है, ठीक है, एक एक करके तीनों Axis और तीनों plane के बारे में जान लेते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग बात कर रहे हैं किसके बारे में, सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं सजाइटल plane के बारे में, ठीक है। चलिए सजाइटल plane के बारे में अगर मैं बात करूं, अच्छा हाँ, यहाँ पे एक और चीज़ मैं बताना भूल गया आपको, सजाइटल plane का ही दूसरा नाम होता है आपका वर्टिकल plane, ठीक है। वर्टिकल plane शॉर्ट फॉर्म में मैं वीटी लिख देता हूँ, ठीक है। और ट्रांसवर्स plane का आपका दूसरा नाम है आपका हॉरिजॉन्टल plane, ठीक है। ट्रांसवर्स plane का दूसरा नाम क्या हो गया आपका हॉरिजॉन्टल plane, और फ्रंटल का दूसरा नाम तो कोरोनल है ही, ठीक है। और इसमें बस एक ही का आपका तीन अलग अलग नाम है, एक होता है आपका फ्रंटल, उसी को हम लोग कह देते हैं कोरोनल, या फिर उसको कह देते हैं हम लोग ट्रांसवर्स Axis, ठीक है। चलिए अब मैं बात कर रहा हूं कि कौन सा Axis और कौन सा plane परपेंडिकुलर है और उसमें कौन कौन सा मूवमेंट्स हो रहा है, ये इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखने की जरूरत है। जैसे कि सजाइटल plane, सजाइटल plane की अगर मैं बात करूं तो ये आपके बॉडी को किस में डिवाइड कर रहा है, राइट एंड लेफ्ट में, ठीक है। सजाइटल plane किसके पैरेलल होगा, सोचने वाली बात है कि सजाइटल plane आपका पैरेलल होता है, सॉरी परपेंडिकुलर होता है आपका फ्रंटल Axis पे, ठीक है। फ्रंटल Axis कैसे होता है इसको समझते हैं। देखिए सजाइटल plane आपके बॉडी को किस में डिवाइड कर रहा है, राइट एंड लेफ्ट में, ठीक है। तो सपोज दैट ये आपका बॉडी है, ठीक है, ये आपका बीचों बीच डिवाइड किया, ये लेफ्ट वाला पार्ट, ये राइट वाला पार्ट, दो इक्वल पार्ट में हो गया। अब अगर मैं बात करूं कि फ्रंटल Axis, ठीक है, फ्रंटल Axis आपका किस तरह से जा रहा है, राइट टू लेफ्ट जा रहा है, ठीक है। तो राइट टू लेफ्ट अगर जा रहा है तो ये कुछ इस तरह से जाएगा, ठीक है। अब जैसे कि मान लेते हैं कि ये रूबिक क्यूब है, ठीक है। अब अगर हमको इसको राइट टू लेफ्ट में डिवाइड करना होगा, राइट और लेफ्ट दो इक्वल हाफ में डिवाइड करना होगा, तो कुछ इस तरह से बीच में एक plane जाएगा, तभी तो बीच से अगर इस तरह से काटेंगे हम लोग तभी तो ये लेफ्ट और राइट में डिवाइड होगा। तो अगर ये इस तरह से काटेंगे तो कौन सा ऐसा Axis गुजारे यहाँ से जो कि ये 90 डिग्री का एंगल बनाएगा। अब अगर हम, हम एंटीरियर टू पोस्टीरियर अगर Axis गुजारेंगे तो, तो 90 डिग्री नहीं बनेगा। समझ में आ रही है बात, ठीक है। अगर हम लोग ऊपर से अगर करेंगे तब तो 90 डिग्री का एंगल नहीं बनेगा, ठीक है, तब तो 180 डिग्री का एंगल बन रहा है। लेकिन अगर हम लोग राइट टू लेफ्ट अगर Axis यहाँ पे अगर हम लोग जा रहे हैं, राइट टू लेफ्ट अगर लाइन जा रहा है तो क्या हो रहा है, ये plane से ये Axis 90 डिग्री का एंगल बन रहा है, ठीक है। इसलिए मैंने यहाँ पे लिखा है कि सजाइटल plane आपका परपेंडिकुलर होता है फ्रंटल Axis के, या फ्रंटल Axis आपका परपेंडिकुलर होता है सजाइटल Axis के, ठीक है। चलिए, ये तो हुआ सबसे पहला पार्ट। अब इसमें कौन-कौन सा मूवमेंट होता है, ठीक है, सजाइटल plane और फ्रंटल Axis में कौन-कौन सा मूवमेंट होता है, तो जितने भी फ्लेक्शन और एक्सटेंशन वाले मूवमेंट हैं, ठीक है, एक्सटेंशन एंड फ्लेक्शन, ये दोनों जितने भी मूवमेंट है upper limb and lower limb दोनों को लेकर के, ठीक है, ये सारे मूवमेंट किसमें होते हैं, सजाइटल plane में होते हैं और फ्रंटल Axis पे होते हैं, ठीक है। चलिए अब दूसरे अगर मैं बात करूं, ठीक है, हॉरिजॉन्टल plane, ठीक है, हॉरिजॉन्टल plane, हॉरिजॉन्टल plane को हम लोग दूसरे नाम से क्या कह रहे थे, ट्रांसवर्स plane को कह रहे थे। ये आपके बॉडी को किसमें डिवाइड करता है, अपर एंड लोअर, मतलब कि plane आपका कैसे गुजरेगा, plane कुछ इस तरह से बीच से गुजरता है, ठीक है, तभी तो आपका अपर एंड लोअर में डिवाइड होगा। तो आप खुद सोचिए कि बीच से गुजर रहा है, ठीक है, अब इसमें कौन सा आपका Axis आपका परपेंडिकुलर जाएगा, तो इसमें आपका Axis जो आपका परपेंडिकुलर जाता है वो आपका जाता है वर्टिकल Axis, ठीक है, वर्टिकल Axis. वर्टिकल Axis अब यहां समझिए, वर्टिकल Axis में लाइन कैसे जाता है आपका, टॉप टू बॉटम, ठीक है। अब वापस से रूबिक्स क्यूब लेकर के हम लोग समझते हैं। हॉरिजॉन्टल plane, हॉरिजॉन्टल plane में किस तरह से आपका डिवाइड हो रहा है, अपर एंड लोअर। अब अगर इस रूबिक क्यूब को अगर हम लोग को अपर एंड लोअर में डिवाइड करना हो, ठीक है, तो plane आपका कैसे जाएगा, कुछ इस तरह से जाएगा, बीच से हम लोग काटेंगे तभी तो वो अपर एंड लोअर में डिवाइड होगा। तो अगर हम लोग इस तरह से काट रहे हैं तो आप खुद सोचिए कि Axis हम लोग किस तरह से गुजारे हैं जो कि इस plane के 90 डिग्री आ जाए। तो अगर हम लोग ऊपर से नीचे अगर कोई Axis को अगर ड्रॉ करेंगे तभी तो वो 90 डिग्री आएगा ना इस सरफेस के। तो अगर ऊपर से नीचे हम लोग कौन सा Axis जा रहा है, तो वर्टिकल Axis जा रहा है। तो वही मैंने लिखा है कि horizontal plane is perpendicular to vertical axis. समझ में आ गई मेरी बात। चलिए अब इसमें कौन कौन सा मूवमेंट होता है, इसमें आपका मूवमेंट होता है जितने भी रोटेशन वाले मूवमेंट हैं, जैसे कि शोल्डर जॉइंट में आप, आपका रोटेशन होता है, ठीक है, तो जितने आ, फिर आपका हिप जॉइंट में भी रोटेशन वाला होता है मूवमेंट। तो all types of rotation movement occurs in which plane, horizontal plane and vertical axis, ठीक है। चलिए जो लास्ट है आपका वो है आपका फ्रंटल फ्रंटल या फिर इसको हम लोग क्या कह देते हैं, इसको हम लोग कह देते हैं कोरोनल plane. ये किसके परपेंडिकुलर होता है? ये आपके परपेंडिकुलर होता है सजाइटल Axis के, ठीक है, sagittal axis. अब बात कर लेते हैं फ्रंटल plane कैसे डिवाइड हो रहा है आपका। फ्रंटल plane देखिए एंटीरियर एंड पोस्टीरियर हाफ में आपका डिवाइड हो रहा है, ठीक है। और सजाइटल Axis आपका किस तरह से रन कर रहा है, एंटीरियर टू पोस्टीरियर या फिर पोस्टीरियर टू एंटीरियर। वापस से समझते हैं क्या मतलब। इस रूबिक क्यूब को अगर हम लोग आगे और पीछे दो इक्वल हाफ में बांटना होगा तो आपका plane हम लोग किस तरह से ड्रॉ करेंगे, कुछ इस तरह से बीच से अगर हम लोग काटेंगे रूबिक्स क्यूब को तभी तो ये इक्वल हाफ में डिवाइड होगा। तो अगर मेरा plane अगर कुछ इस तरह से है तो अगर हम कौन सा Axis वहां से गुजारें, किस तरह से लाइन हम गुजारें कि हमारा 90 डिग्री वो एंगल बने किसके, plane के साथ। तो अगर हम लोग एंटीरियर टू पोस्टीरियर मतलब आगे से या फिर सेम अगर हम लोग पीछे से इस तरह से लाइन अगर Axis अगर ड्रॉ करेंगे तब तो वो सरफेस के साथ आपका 90 डिग्री बन जाएगा। तो एंटीरियर टू पोस्टीरियर अगर हम लोग Axis गुजारते हैं तो Axis अगर हम लोग ड्रॉ करते हैं तो उस Axis का क्या नाम है आपका, sagittal axis. और आपका plane का कौन सा बात हो रहा था, कोरोनल plane. कोरोनल plane आपका किसमें डिवाइड करता है, एंटीरियर एंड पोस्टीरियर, ठीक है। तो ये आपका क्लियर हो गया कि frontal, how frontal plane is perpendicular to sagittal axis, ठीक है। अब इसमें कितने सारे मूवमेंट होते हैं, ठीक है। तो जितने भी एबडक्शन और एडक्शन वाले मूवमेंट हैं, ठीक है, एबडक्शन एंड एडक्शन वाले मूवमेंट जितने भी हैं, ठीक है, वो किसमें होते हैं आपके, फ्रंटल या कोरोनल plane या फिर आप उसको कह सकते हैं sagittal axis पे, ठीक है। तो ये आपके थे Axis और plane का। I hope कि आप लोगों को ये अब आ, सारे कंफ्यूजन क्लियर हो गए होंगे, क्योंकि Axis और plane बहुत ज़रूरी था आप लोगों को जानना, क्योंकि आ, होता क्या है कि Biomechanics में जितने भी अलग अलग तरह के जॉइंट्स पढ़ने हैं उनमें आपको सभी के तो ऑस्टियोकाइनेमेटिक्स और ऑर्थोकाइनेमेटिक मूवमेंट आपको पता होना चाहिए, ठीक है। अब एक एक मूवमेंट के आपको Axis और plane भी लिखने होते हैं, ठीक है। तो इसलिए मैंने सोचा कि ये वीडियो आप लोगों को हेल्पफुल हो, ठीक है। So thank you so much for watching this video. I hope कि आप लोगों को ये वीडियो बहुत अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा हो तो आप लोग प्लीज़ ये वीडियो शेयर कीजिए अपने बैचमेट के साथ, और अगले वीडियो में हम लोग और भी Biomechanics का कुछ कुछ ऐसा टॉपिक्स समझने की कोशिश करेंगे।